हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल KAVINDRA BHAIYA पर। तो दोस्तों, आज हम लोग daily use English words meaning देखेंगे। आज हम लोग पार्ट दो देखेंगे। हमने पिछले वीडियो में पार्ट वन देख लिया है, अब पार्ट टू देखेंगे। चलिए देखते हैं word meanings. D E A L deal मतलब होता है सौदा या व्यापार करना। P R I D E pride मतलब होता है गर्व। Foolish F double O L I S H foolish मतलब होता है मूर्ख। S U double C E double S success मतलब होता है सफलता। आगे देखते हैं B E G I N begin मतलब होता है शुरू करना। आगे है E X A M I N A T I O N examination इसका मतलब होता है इम्तिहान या परीक्षा। अगला है C O N G R A T U L A T E congratulate इसका मतलब होता है बधाई देना। आगे देखते हैं C O N G R A T U L A T I O N S congratulations इसका मतलब होता है बधाई हो। अगला देखते हैं C O N F I D E N C E इसका मतलब होता है कॉन्फिडेंस मतलब आत्मविश्वास। आगे देखते हैं P R O F I C I E N T proficient इसका मतलब होता है कुशल या प्रवीण। आगे देखते हैं I N S I S T insist इसका मतलब होता है जोर देना या जोर से कहना। आगे है S C E N E R Y scenery इसका मतलब होता है प्राकृतिक दृश्य। जी ए जेड ई गेज इसका मतलब होता है टिक टिक बांध कर देखना। आगे देखते हैं, आगे है यस एच ओ सिक्के शॉक इसका मतलब होता है सदमा या झटका। ठीक है, आगे है S O M E O N E someone मतलब होता है कोई या फिर कोई व्यक्ति। तो दोस्तों, आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक ऐसे ही वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।